Hello friends, welcome back to another video. इस वीडियो में आपको मैं एक और लैब का सॉल्यूशन देने वाला हूँ जिसका नाम है network tiers optimizing network spend. बाकी की जितने भी ऊपर की ये Labs हैं सबका मैं सॉल्यूशन दे चुका हूँ ऑलरेडी अपने चैनल पे, तो आप जाके देख सकते हैं। अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे भी मैं इन सबका जो यूट्यूब वीडियो का लिंक है वो अपने ड्रॉप कर दूंगा ताकि आप इजीली एक्सेस कर पाएँ। ठीक है, तो बिना देरी करे इसको स्टार्ट करते हैं। इस पर हम क्लिक करेंगे, ठीक है, ओपन कर लेते हैं, लोड होने देते हैं पेज को। आप देख सकते हैं इसमें सिर्फ दो टास्क परफॉर्म करने हैं, बहुत ईजी है। हमें दो बार दो टास्क परफॉर्म करने होंगे, दो इंस्टेंस क्रिएट करने हैं और सेकंड वाले टास्क में हमें चेक माई प्रोग्रेस शायद नहीं, हाँ चेक माई प्रोग्रेस हमें सेकंड वाले टास्क में नहीं कराना है। तो एक्चुअली बेसिकली हमें फर्स्ट टास्क परफॉर्म करना है। तो बहुत छोटी होने वाली है वीडियो, तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट लैब पे क्लिक करेंगे अपने इंस्टेंस प्रोवाइड करने के लिए, एक्सेस करने के लिए। लोड होने देते हैं। ओपन google cloud console पे क्लिक करेंगे, लेकिन इसे प्राइवेट विंडो में ओपन करना है, ध्यान रखिएगा, यानी कि इनकॉग्निटो मोड में। अगर इनकॉग्निटो मोड में ओपन नहीं करेंगे तो प्रॉब्लम होगी। अपने आप ही ईमेल आईडी आ जाएगी, आपको डालने की जरूरत नहीं है। अगर बाई चांस नहीं आती है तो आपको इस यूज़र नेम को कॉपी करके पेस्ट करना है। और ये पासवर्ड हम कॉपी कर लेते हैं कि पासवर्ड भी चाहिए होगा। एंटर दबाएंगे, पासवर्ड मांगेगा, पेस्ट करेंगे, एंटर दबाएंगे। ठीक है, अब एक पॉपअप आएगा, उसे I understand पे क्लिक करना है हमें। सिंपली लोड होने देते हैं। मेरे में नहीं आया, अगर हो सकता है आपके में एक आई एक बड़ा सा पॉपअप जिसमें नीचे लिखा होगा I understand, उस पर आपको I understand पे क्लिक करना है। ठीक है, अगर आपने पहले वीडियोस देखी होंगी मेरी तो आपको समझ में आ जाएगा क्या करना है। सिंपल स्टेप है। अब हमें क्या करना है, सबसे पहले हम मेन पेज पे चलते हैं, टास्क देखते हैं हमें टास्क वन क्या है। हमें एक वीएम इंस्टेंस क्रिएट करना है, एक प्रीमियम इंस्टेंस और एक स्टैंडर्ड वीएम इंस्टेंस। बस दो ये काम करने हैं। तो हमें कैसे करने हैं, हमें नेविगेट करना है मेन्यू में कंप्यूट इंजन और वीएम इंस्टेंस को ओपन करना है। ठीक है, तो मेन्यू में यहाँ कंप्यूट इंजन और यहाँ वीएम इंस्टेंस पे हमें क्लिक करना है। वीएम इंस्टेंस ओपन होने के बाद हमें वीएम मशीन जो वर्चुअल मशीन जो है वो क्रिएट करनी होगी। तो क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक कर देंगे सिंपली, ये लोड हो जाएगा। वापस यहाँ आते हैं, हमें ये नेम कॉपी करना है, वीएम इंस्टेंस का नेम ध्यान से कॉपी कीजिएगा। कॉपी करने के बाद यहाँ पर ये पूरा हटा के, ये जो दे रखा है इसे हटा के इसके जगह जो हमने नेम कॉपी किया था वो डालना है। ठीक है, ये सीरीज़ को हमें एन वन सेलेक्ट करना है। ठीक, स्क्रॉल डाउन करना है, ये सब ऐसे ही रहने देंगे, कंटेनर वगैरह सब सेम रहने देंगे। एडवांस ऑप्शन में हम आएंगे, स्क्रॉल करेंगे, नेटवर्किंग में हम जाएंगे। नेटवर्किंग के अंदर हम नेटवर्क इंटरफेस में डिफ़ॉल्ट वाले पे क्लिक करेंगे, नीचे स्क्रॉल डाउन करेंगे और ध्यान रखना है बस एक बार चेक करना है कि ये प्रीमियम सेट हो। ठीक है, क्योंकि हम पहले प्रीमियम इंस्टेंस बना रहे हैं तो प्रीमियम होना चाहिए। इसको सिलेक्ट करके डन पे क्लिक करेंगे, स्क्रॉल डाउन करेंगे, ये क्रिएट वाला ऑप्शन है, इसे क्रिएट पे क्लिक कर देंगे, ये क्रिएट होने लगेगा। तो हमारा पहला इंस्टेंस क्रिएट हो जाएगा। अब ऐसे ही हमें एक स्टैंडर्ड वीएम इंस्टेंस बनाना है, तो इसको भी हम कॉपी कर लेते हैं नेम को, यहाँ आएंगे, इसको लोड होने दीजिए, इसको कट कर देते हैं, वन सेकेंड।
हाँ तो ये बन रहा है, इसे बनने देते हैं। यहाँ पर ग्रीन टिक आ जाएगा जो अभी हमने इंस्टेंस क्रिएट किया था। अब नया इंस्टेंस क्रिएट करना है तो क्रिएट इंस्टेंस पे क्लिक कीजिए, ये लोड होगा। अभी हमने ये वाला जो नेम कॉपी किया था वीएम स्टैंडर्ड, ये हमें पेस्ट करना रहेगा इस बार नेम में। तो अगेन यहाँ पर आएंगे, सिलेक्ट करेंगे ऑल, इसको डिलीट करके जो हमने कॉपी किया था वो पेस्ट करेंगे। नीचे आएंगे, सीरीज़ में इस बार भी एन वन सेलेक्ट करेंगे, ठीक है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन करेंगे हम simply, scroll down scroll down. इसके बाद एडवांस ऑप्शन में जाएंगे, फिर अगेन नेटवर्किंग में जाएंगे, स्क्रॉल डाउन करके नेटवर्क इंटरफेस डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करेंगे। अब स्क्रॉल डाउन करके इसे चेंज करना है क्योंकि इस बार हम स्टैंडर्ड बनाने हैं, तो स्टैंडर्ड पे क्लिक करेंगे और डन पे क्लिक करके क्रिएट कर देंगे, ठीक है। ये भी क्रिएट होने लगेगा। पहला वाला हमारा क्रिएट हो चुका है, इस पर ग्रीन टिक लग जाएगा। दो मिनट ऐसे ही इसे भी लगेंगे, इस पर जैसे ग्रीन टिक लग जाएगा हमारी लैब कंप्लीट हो जाएगी और कोई टास्क हमें नहीं करना होगा। जैसे ग्रीन टिक लगेगा हम स्क्रॉल करके इसे चेक माई प्रोग्रेस करा लेंगे और हमारी लैब कंप्लीट हो जाएगी। तो वेट करते हैं दो मिनट का, जब तक ये इस पर ग्रीन जी लग गया। अब अगर ना लगे, देर लग रही होगी तो एक बार रिफ्रेश करके देख लीजिएगा, इस पर ग्रीन टिक लग जाएगा। जैसे ही दोनों पे ग्रीन टिक आ जाए आपको चेक माई प्रोग्रेस करा लेनी है। चेक माई प्रोग्रेस में भी ग्रीन टिक लग गया है, बस, और कोई हमें चेक माई प्रोग्रेस नहीं करानी थी। ये सब नॉर्मल है, ये आपको सबमिट करने की कोई ज़रूरत नहीं है, बस चेक माई प्रोग्रेस कराना था। एक बार स्क्रॉल डाउन कर लेते हैं, हमारा ये भी कंप्लीट हो गया, कॉन्ग्रेचुलेशन आ गया। अब हमें एंड लैब कर देना है, सबमिट करना है। जितने स्टार्स देने हैं स्टार्स देना चाहे उतना दे सकते हैं, एक कमेंट देना चाहे तो दे सकते हैं। मैं परफेक्ट लिख देता हूँ और सबमिट पे क्लिक कर देंगे। सबमिट पे क्लिक करने के बाद बैक आना है, स्क्रॉल डाउन करना है और आप देख सकते हैं हमारी सेकंड लैब जो network tiers optimizing network spend थी, इस पर भी ग्रीन टिक लग चुका है। यानी कि अब मैंने ऊपर की ये सारी लैब्स के सॉल्यूशन आपको प्रोवाइड कर दिए हैं, बस ये दो लैब्स बची हैं, इनके लैब्स के सॉल्यूशन मैं जल्दी अपलोड कर दूंगा। तो अगर आपने अभी तक ये इनमें से कोई भी लैब जो मैंने अपलोड कर दिए हैं उनके सॉल्यूशन नहीं किए हैं, ग्रीन टिक नहीं लिया है लैब पे, तो जल्दी से कर लें, क्योंकि आज शाम पाँच नौ बजे जो है ये लैब ख़त्म हो जाएगी। ओके, एक बड़ी अपडेट इसके साथ इस वीडियो में आपको मिल रही है कि हमारा जो डे है एक एक्सटेंड कर दिया है। आज फाइनल डेट थी लेकिन अब एक्सटेंड करके सिक्स कर दी है, मतलब एक दिन हमें और दे दिया है। तो अब ये कल रात को ख़त्म होगी नौ बजे, तो कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है। अब हमारे पास एक दिन का और टाइम है, तो इसके अपलोड कर रहा हूँ मैं सॉल्यूशन आपके लिए। तो हमारे चैनल पे स्टे ट्यून रहें। अगर अभी तक आपने ऊपर की वीडियोस नहीं देखी हैं जिसमें इन सब का सॉल्यूशन है तो जाके देख लीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। अगर वीडियो पसंद आई है तो शेयर करें, लाइक करें, कोई भी क्वेरी हो तो कमेंट बॉक्स में डालें। अगर क्वेरी वहाँ सॉल्व नहीं हो रही है या ज़्यादा बड़ी प्रॉब्लम है तो स्क्रीनशॉट के साथ मैं Telegram Group पे सेंड कर दें, तो Telegram Group का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल रहा होगा। तो thank you very much video में बने रहने के लिए। Good bye.